प्यारे बच्चों, नमस्कार। कैसे हैं आप? मुझे आशा है आप सब अपने परिवार सहित प्रसन्न और स्वस्थ होंगे। तो बच्चों, आप जानते ही हैं कि हम आपकी कक्षा 10 की इतिहास की पुस्तक के एक बहुत ही महत्वपूर्ण पाठ भारत में राष्ट्रवाद पर चर्चा कर रहे हैं। पिछले अंक में हमने भारत में राष्ट्रवाद की प्रकृति, प्रथम विश्व युद्ध के भारत पर क्या प्रभाव पड़े, चंपारण, खेड़ा, अहमदाबाद तथा रोलेट सत्याग्रह, खिलाफत और असहयोग आंदोलन, इन सब पर चर्चा की थी। पिछले अंक के अंत में हमने शहरों और गांवों में असहयोग आंदोलन का रूप देखा था। आज हम उससे आगे चलते हैं और देखते हैं कि आदिवासियों और बागान मजदूरों ने असहयोग आंदोलन को किस प्रकार देखा। बच्चों, आदिवासी किसानों ने महात्मा गांधी के संदेश और स्वराज की कुछ और ही ढंग से व्याख्या की। आंध्र प्रदेश की गुडेम पहाड़ियों पर रहने वाले आदिवासियों ने अल्लूरी सीताराम राजू के नेतृत्व में अंग्रेजों के खिलाफ गुरिल्ला युद्ध छेड़ दिया, क्योंकि अंग्रेजों ने उनके जंगल को प्रयोग करने के अधिकार छीन लिए थे और पहाड़ियों पर सड़क बनाने के लिए आदिवासियों से बेगार करवा रहे थे। अल्लूरी राजू को लोग एक चमत्कारी पुरुष मानते थे। राजू गांधी जी से प्रभावित था और उन्हें अपना नेता मानता था। वह अपने को असहयोग आंदोलन से प्रेरित भी कहता था और वह आदिवासियों को खादी पहनने और शराब पीना छोड़ने के लिए कहता था। लेकिन वह यह भी मानता था कि भारत को केवल हिंसा के माध्यम से ही आज़ाद करवाया जा सकता है। समझे बच्चों, क्या कहता था वो? कि भारत को केवल हिंसा के माध्यम से ही आज़ाद करवाया जा सकता है, अहिंसा के माध्यम से नहीं। अतः गुडेम विद्रोही पुलिस थानों पर हमला करते, अंग्रेज अधिकारियों की हत्या करने का प्रयास करते तथा स्वराज हासिल करने के लिए गुरिल्ला युद्ध करते। स्पष्ट रूप से यह सब बातें कांग्रेस के असहयोग आंदोलन के कार्यक्रम में शामिल नहीं थीं, लेकिन अल्लूरी राजू के समर्थक असहयोग आंदोलन के नाम पर ही यह सब कर रहे थे। राजू को गिरफ्तार करके 1924 में उसे फांसी दे दी गई। तो बच्चों, अब हम बात करेंगे बागानों में स्वराज की।
बच्चों, स्वराज और महात्मा गांधी के संदेश का कामगार कुछ अलग ही अर्थ लगाते थे। असम के चाय बागानों में काम करने वाले मजदूरों के लिए आज़ादी का मतलब था अपने चाय बागानों के प्रतिबंधित क्षेत्र से बाहर निकलने का अधिकार और अपने मूल गाँव जहाँ से उन्हें लाया गया था से संपर्क रखने का अधिकार मिलना। अठारह के इनलैंड इमिग्रेशन एक्ट के अनुसार बागान मजदूरों को बिना अनुमति के बागान से बाहर जाने का अधिकार नहीं था और यह अनुमति उन्हें शायद ही कभी मिलती हो। जब बागान मजदूरों ने असहयोग आंदोलन के बारे में सुना तो हज़ारों मजदूर अपने अधिकारियों की आज्ञा का उल्लंघन करके बागान छोड़कर अपने मूल गाँव की ओर चल दिए। उनका विश्वास था कि गांधी जी ने कहा है कि हर व्यक्ति को उसके गाँव में ही ज़मीन दी जाएगी, लेकिन वह अपने लक्ष्य तक कभी नहीं पहुँच पाए। रेल और स्टीमर की हड़ताल होने के कारण वह रास्ते में ही अटक गए। पुलिस ने उन्हें पकड़ लिया और उनकी निर्दयतापूर्वक पिटाई हुई। तो प्यारे बच्चों, आपने देखा कि अलग-अलग लोगों के लिए स्वराज का अर्थ अलग-अलग था, जो कि कांग्रेस के नेतृत्व द्वारा बताए गए अर्थ से बहुत ही भिन्न था। लेकिन जब किसान, आदिवासी और मजदूर महात्मा गांधी की जय और स्वतंत्र भारत का नारा लगाते थे तो वह कहीं ना कहीं अपने को अखिल भारतीय आंदोलन से जोड़ रहे होते थे। जब वह अपने आंदोलन को कांग्रेस के आंदोलन के साथ संबद्ध बताते थे तो वह अपने आसपास की परिधि से बाहर निकलकर एक अखिल भारतीय साम्राज्यवाद विरोधी समागम में शामिल हो जाते थे। तो बच्चों, अब हम आपके पाठ के एक और विषय सविनय अवज्ञा की ओर पर आते हैं। प्यारे बच्चों, पूरे भारत में असहयोग आंदोलन अच्छे ढंग से चल रहा था, लेकिन अचानक से फरवरी 1922 में हुई एक घटना ने रंग में भंग कर दिया। गोरखपुर के पास स्थित चौरी चौरा में पुलिस ने शांतिपूर्ण प्रदर्शन पर गोली चलाई, जिससे कुछ आंदोलनकारियों की मौत हो गई। इससे गुस्साए लोगों ने एक पुलिस थाना फूंक दिया, जिसमें 22 पुलिसकर्मियों की मृत्यु हो गई। अपनी पुस्तक के चित्र पाँच में आप चौरी चौरा की घटना देख सकते हैं। आंदोलन को हिंसक होता देख गांधी जी ने आनन फानन में आंदोलन यह कहकर वापस ले लिया कि अभी सत्याग्रहियों को जन आंदोलन चलाने के लिए और अधिक प्रशिक्षित किए जाने की आवश्यकता है। पूरे देश को इससे निराशा हुई।
उधर कांग्रेस के भीतर मोतीलाल नेहरू और सी आर दास जैसे नेता 1919 के अधिनियम के अंतर्गत स्थापित प्रांतीय परिषदों के चुनावों में भाग लेना चाहते थे। वह परिषद के भीतर रहकर सरकार का विरोध करके यह दिखाना चाहते थे कि यह परिषद वास्तव में लोकतांत्रिक नहीं है। मोतीलाल नेहरू और सी आर दास जैसे वरिष्ठ नेताओं ने कांग्रेस के भीतर ही स्वराज पार्टी बना ली और परिषदों के चुनाव लड़े। लेकिन जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस जैसे युवा पूर्ण स्वतंत्रता के लिए अधिक आक्रामक जन प्रतिरोध के तरीकों को अपनाना चाहते थे। बच्चों 1920 के दशक के अंतिम वर्षों में विश्वव्यापी महामंदी ने भारतीय अर्थव्यवस्था पर भी विनाशकारी प्रभाव डाला था। ग्रामीण भारत आर्थिक बदहाली का शिकार हो गया। लगभग इसी समय ब्रिटेन की टोरी सरकार ने सर जॉन साइमन की अध्यक्षता में एक विधायी आयोग भेजा, जिसका काम भारत के संवैधानिक तंत्र की कार्यप्रणाली को देखना और उसमें सुधार के लिए सुझाव देना था। लेकिन उसमें सारे सदस्य अंग्रेज़ थे और किसी भारतीय को उसमें शामिल नहीं किया गया था। कांग्रेस तथा मुस्लिम लीग समेत लगभग सभी दलों ने साइमन आयोग का विरोध किया और 1928 में साइमन वापस जाओ, साइमन वापस जाओ के नारों के साथ आयोग का भारत में स्वागत किया गया। बच्चों, इसी बीच अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस में वॉयसराय लॉर्ड इरविन ने भारत को अनिश्चित भविष्य में डोमिनियन दर्जा देने का एक अस्पष्ट सा प्रस्ताव रखा और भारत के भावी संविधान पर विचार करने के लिए लंदन में गोलमेज सम्मेलन की घोषणा की। डोमिनियन दर्जा प्राप्त देश वैसे तो ब्रिटिश साम्राज्य में ही रहता है, लेकिन अपने आंतरिक मामलों में जनता द्वारा चुने हुए प्रतिनिधियों के माध्यम से वह ब्रिटिश सरकार के बिना हस्तक्षेप के अपना शासन चलाता है। बच्चों, इरविन के प्रस्तावों से कांग्रेस के युवा उग्र दल के लोग जैसे जवाहरलाल और सुभाष चंद्र प्रभावित नहीं हुए, बल्कि और खुलकर पूर्ण स्वतंत्रता की मांग करने लगे। डोमिनियन दर्जे का समर्थन करने वाले कांग्रेस के उदार वृद्ध नेताओं का प्रभाव पार्टी में कम होता गया। उन्नीस सौ उनतीस के कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया गया। 26 जनवरी 1930 को स्वतंत्रता दिवस मनाने का निश्चय किया गया। 26 जनवरी का उत्सव जनता का अधिक ध्यान अपनी ओर नहीं खींच पाया, क्योंकि पूर्ण स्वराज्य की अमूर्त अवधारणा लोगों को ठीक से समझ नहीं आ पाई। इसलिए गांधी जी ने स्वतंत्रता के अमूर्त विचार को दिन प्रतिदिन के जीवन के मुद्दों से जोड़ने का निश्चय किया, जिससे अधिक से अधिक लोग राष्ट्रीय आंदोलन से जुड़ सकें। अब बच्चों, हम अपने अगले विषय पर आते हैं, जिसका शीर्षक है नमक यात्रा तथा सविनय अवज्ञा आंदोलन। प्यारे बच्चों, पूरे देश को एकता के सूत्र में पिरोने के लिए गांधी जी ने नमक को एक शक्तिशाली प्रतीक के रूप में प्रयोग किया। 31 जनवरी 1930 को गांधी जी ने वॉयसराय इरविन को 11 मांगों वाला पत्र लिखा। इन मांगों को इस प्रकार लिखा गया था कि जिससे भारत की विविधतापूर्ण जनसंख्या के अधिकांश वर्गों के हित सध सकें, जिससे अधिक से अधिक लोग ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध एक संयुक्त संघर्ष में शामिल हो सकें। सबसे रोचक मांग नमक के उत्पादन पर कर हटाने की थी। नमक का प्रयोग गरीब, अमीर सभी लोग समान रूप से करते हैं, अतः यह मांग पूरे भारत को अंग्रेजों के खिलाफ खड़ा करने के लिए एक अच्छे उत्प्रेरक का काम करने के लिए एकदम उपयुक्त थी। गांधी जी ने कहा कि नमक पर कर और इसके उत्पादन पर सरकार का एकाधिकार ब्रिटिश सरकार के सर्वाधिक अत्याचारी रूप को प्रस्तुत करता है। जब अंग्रेजी सरकार ने कांग्रेस की 11 मांगे नहीं मानी तो गांधी जी ने 11 मार्च 1930 को साबरमती आश्रम से अपने 78 विश्वस्त स्वयंसेवकों के साथ अपनी प्रसिद्ध दांडी यात्रा या नमक यात्रा शुरू की। 240 मील की दूरी 24 दिन में पूरी करके गांधी जी 6 अप्रैल 1930 को डांडी तट पर पहुँचे और उन्होंने नमक बनाकर कानून तोड़ा और इस प्रकार सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू किया। रास्ते में गांधी जी के साथ हजारों लोग जुड़ गए। वह जहाँ भी ठहरते वहाँ भाषण देकर लोगों को स्वराज का अर्थ समझाते और बताते कि किस प्रकार शांतिपूर्ण तरीके से अंग्रेजी कानूनों की अवज्ञा करनी है। बच्चों, यहाँ हमें असहयोग आंदोलन और सविनय अवज्ञा आंदोलन में अंतर भी समझना चाहिए। असहयोग आंदोलन में लोगों से केवल यह अपेक्षा की गई थी कि वह ब्रिटिश सरकार के साथ सहयोग ना करें, जैसे विदेशी वस्तुएँ ना खरीदें, सरकारी नौकरी ना करें, सरकारी विद्यालय में पढ़ाई ना करें आदि इत्यादि। लेकिन अवज्ञा आंदोलन में लोगों को प्रत्यक्ष रूप से अन्यायकारी औपनिवेशिक कानूनों को खुलेआम तोड़ने के लिए कहा गया। इसके अतिरिक्त असहयोग आंदोलन का लक्ष्य स्वराज हासिल करना था, जबकि सविनय अवज्ञा आंदोलन का लक्ष्य पूर्ण स्वराज हासिल करना था।
असहयोग आंदोलन की तुलना में सविनय अवज्ञा आंदोलन में भारतीय महिलाओं ने अधिक सक्रिय और अधिक संख्या में भाग लिया। असहयोग आंदोलन की तुलना में सविनय अवज्ञा आंदोलन में भारतीय उद्योगपतियों और व्यापारी वर्ग ने अधिक खुलकर कांग्रेस का समर्थन और सहयोग किया। असहयोग आंदोलन के साथ क्योंकि खिलाफत आंदोलन भी चल रहा था, इसलिए उसमें मुसलमानों ने भी अधिक संख्या में भाग लिया था, जबकि सविनय अवज्ञा आंदोलन में मुसलमानों की भागीदारी अत्यंत सीमित रही थी। असहयोग आंदोलन की तुलना में सविनय अवज्ञा आंदोलन अंतर्राष्ट्रीय मीडिया और दुनिया का ध्यान भारत की समस्या की ओर खींचने में अधिक सफल रहा और इसके कारण ब्रिटिश सरकार को अधिक परेशानी और शर्मिंदगी उठानी पड़ी। असहयोग आंदोलन चौरी चौरा की एक हिंसक घटना के कारण आनन फनन में स्थगित कर दिया गया था, किंतु सविनय अवज्ञा आंदोलन अनेक हिंसक घटनाओं के बाद भी वापस नहीं लिया गया। असहयोग आंदोलन एक चरण में ही चला, चौरी चौरा की घटना के बाद वह दोबारा शुरू नहीं किया गया, लेकिन सविनय अवज्ञा आंदोलन दो चरणों में चला, दूसरे गोलमेज सम्मेलन से पहले और दूसरे गोलमेज सम्मेलन के बाद। बच्चों, आप जरा अपनी पुस्तक का चित्र सात देखें। आपको गांधी जी और उनके साथियों की डांडी यात्रा दिखाई देगी। बच्चों, सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान हजारों लोगों ने नमक कानून तोड़ा, नमक बनाया और सरकारी नमक के कारखानों के समक्ष प्रदर्शन किया। जैसे जैसे आंदोलन फैला, विदेशी कपड़ों का बहिष्कार होने लगा, शराब की दुकानों पर धरना दिया जाने लगा, किसानों ने लगान और चौकीदारी कर देने से इनकार कर दिया। गाँव के सरकारी कर्मचारियों ने अपने पदों से त्याग पत्र दे दिया। कई स्थानों पर वनवासियों ने आरक्षित वनों में जाकर लकड़ी और चारा एकत्र करके वन कानूनों का उल्लंघन किया। बच्चों, सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान अनेक हिंसक घटनाएँ भी हुईं। खान अब्दुल गफ्फार खान को अप्रैल 1930 में गिरफ्तार करने पर उनके समर्थकों ने पेशावर की सड़कों पर प्रदर्शन किया तो बख्तरबंद गाड़ियों और पुलिस की गोलाबारी द्वारा उनका दमन किया गया, जिसमें अनेक लोग मारे गए। गांधी जी की गिरफ्तारी के विरोध में शोलापुर के औद्योगिक मजदूरों ने पुलिस चौकियों, नगर निगम भवनों, अदालतों और रेलवे स्टेशनों पर हमला किया। सरकार ने प्रतिक्रिया दिखाते हुए आंदोलन का क्रूरतापूर्वक दमन किया। बच्चों और औरतों को भी लाठियों से पीटा गया और लगभग एक लाख लोगों को गिरफ्तार किया गया। आप चित्र आठ में पुलिस की सत्याग्रहियों पर बर्बर कार्रवाई देख सकते हैं।
ऐसे माहौल में गांधी जी ने कांग्रेस नेताओं से सलाह करके सविनय अवज्ञा आंदोलन को कुछ समय के लिए स्थगित कर दिया और 5 मार्च 1931 को गांधी इरविन समझौते पर हस्ताक्षर कर दिए। कांग्रेस ने गोलमेज सम्मेलन में भाग लेना और सरकार ने राजनीतिक कैदियों को रिहा करना स्वीकार कर दिया। आप कांग्रेस नेताओं की इस संबंध में हुई बैठक को चित्र छह में देख सकते हैं। गांधी जी ने दिसंबर 1931 में लंदन में द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया, किंतु कोई समझौता नहीं हो पाया और वह खाली हाथ वापस लौट आए। भारत में सरकार राजनीतिक गतिविधियों का भयंकर रूप से दमन कर रही थी और कांग्रेस को गैरकानूनी संस्था घोषित कर दिया गया। गांधी जी ने भारी आशंकाओं के साथ सविनय अवज्ञा आंदोलन दोबारा प्रारंभ किया, जो कि एक वर्ष तक चला, लेकिन 1934 के आते आते यह अपनी गति और चमक खो बैठा। तो बच्चों, अब अंत में हम आपको कुछ प्रश्न देते हैं असाइनमेंट के तौर पे। आप उन्हें घर पर रहकर अच्छे ढंग से तैयार करें, जिससे आपकी इस पाठ की समझ और अधिक बेहतर बन पाएगी। तो पहला प्रश्न है बच्चों, कांग्रेस के किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया गया? अगला प्रश्न है बच्चों, कांग्रेस द्वारा पहला स्वतंत्रता दिवस कब मनाया गया? अगला प्रश्न है बच्चों, अल्लूरी सीताराम राजू द्वारा असहयोग आंदोलन के दौरान किए गए कार्यों का वर्णन कीजिए। वह गांधी जी की शिक्षाओं से किस प्रकार भिन्न कार्य कर रहे थे? और अगला प्रश्न है बच्चों, असहयोग आंदोलन और सविनय अवज्ञा आंदोलन, इन दोनों में क्या अंतर है? तो अंतिम प्रश्न है बच्चों, कांग्रेस स्वराज पार्टी की स्थापना किन नेताओं ने की और उनका क्या उद्देश्य था? तो बच्चों, आज हम इस पाठ पर यहीं तक चर्चा करेंगे। अगले अंक में आपसे फिर भेंट होगी। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।